नमस्कार साथ ही न स्वागत आपका मेरे यूटूब चनल में एक बहुत ही मैत्पून खबर निकल के आई है हम सभी जानते हैं कि एक सितंबर से कक्षा 9-12 के विद्धले खुलने वाले हैं तो उसमें कक्षा 9-12 ही जो क्लासेज हैं वो ही लगेंगी एक से आर्टक का अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ है अभी तक उनकी ओनलाइन पढ़ाई ही जारी रही जाएगी एक सितंबर से खुलेंगे स्कुल कोविड एडवाईजरी का पालन नहीं हुआ तो परभारी पर कारवाई शिक्षय विभाग के अधिकारी करेंगे स्कुलों का रिक्षन विभाग के द्वारे गाइड लाइन जारी की गई है जिसमें कोविड से संबंदि सारी बाते बताई गई हैं कि किस तरह से आमको इसकुल खोलनी है बच्चों का ध्यान कैसे रखना है और किन-किन चीजों का हमें ध्यान में रखना है इस संबंद में डिटिल में वीडियो बनाया जा चुक है आप चाहे हैं तो उसको एक बार चैनल के उपर जाकर देख सकते हैं यदि जो गाइड लाइन है उसका पालना नहीं होती है तो जो विद्धाले के संस्तापरदान होंगे उनके उपर कारवाई होगी साथ ही जो शिक्षक है उनके उपर भी कारवाई हो सकती है यदि किसी परकार की कोई लापरवाई पाई जाती है खबर को थोड़ा डिटिल में पढ़ते हैं कि एक सितंबर से नवी से बार्वी की कक्षाएं प्राराम हो रही है इसके मद्धे नजर सभी स्कूलों में कोविड एटवाईजरी की सत परतिसत अनुपालना सुनिशित करावे जाए और किसी भी स्तर पर लापरवाई सैनी के जाएगी सम्मंदित स्कूल परवारिस के लिए जिम्मेदार होंगे उन्होंने काः कि इसकूल शीख़ा विवादिकारी इसकूलों का निरक्षन करें निजी इसकूलों का भी ओचक निरक्षन कीया जाएगा जो उन्होंने काः कि पडते की स्कूल में कोविड एपरव्रेट बेहेवरियर के नुपालना सरोच प्राथमिकता रहे तो साथी हम तो यह जानते ही हैं कि जैसे ही स्कुल खुलेंगे तो उसमें जो जांच की परकिरिया होगी वो भी काफी तेज होगी क्योंकि जो कोविड है वो काफी बैंकर समयश्या हो चुकी है तो उसकी जो गाइडलाइन है वो एक बार हमें पढ़ लेनी चाहिए देख लेनी चाहिए और उसी के अनुसार हमें विद्धाले लगवानी चाहिए उमिद करता हूं कि यह जानकरी आपको अच्छी लगी होगी आप लाइक करें शेर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब जरू करें थैंक्स फॉर वचिंग दिस वीडियो